क्या आप लोगों को CA Foundation intermediate final का दोबारा से एग्जाम देने के लिए क्या दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होगा, इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं। CA new course जब लॉन्च हुआ तो CA Foundation Course का वैलिडिटी चार साल है। चार साल तक आप एग्जाम दे सकते, इसके लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा फाउंडेशन वाले को। ये भी डाउट आ सकता है मैक्सिमम कितना अटेम्प्ट दे सकते हैं चार साल में, तीन एग्जाम हो रहा है तो चार तीन बारह बार बारह अटेम्प्ट दे सकते हैं CA Foundation का। इसके बाद पास नहीं करोगे, कोर्स का वैलिडिटी को बढ़ा नहीं सकते हो। आपके पास दूसरा ऑप्शन होगा डायरेक्ट एंट्री के थ्रू CA intermediate में जाने का। यानी कि सिंपल सा बात है, आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया CA Foundation Course में, अटेम्प्ट दे रहे हो तो दे लीजिए, पास कर जाते हो अच्छी बात है, नहीं पास कर जाते हो तो अगला अटेम्प्ट देने के लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने का कोई जरूरत नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है। अब बात कर लेते हैं CA intermediate वाले के लिए। तो CA intermediate का अगर रजिस्ट्रेशन करते हो तो कोर्स का वैलिडिटी पांच साल तक होता है। पांच साल के बाद एक बार ऑप्शन मिलता है, अगर कोर्स का वैलिडिटी एक्सपायर होता है तो रीवैलिडेट करने का, फिर से पांच साल के लिए बढ़ा दिया जाता है और चार सौ रुपया फी है इसका। तो सिंपल लैंग्वेज में समझे तो CA intermediate Course का वैलिडिटी दस साल ही होता है, दस साल के बाद आप बढ़ा नहीं सकते हो। तो मैक्सिमम इसमें कितना अटेम्प्ट दे सकते हैं, साल में तीन बार एग्जाम हो रहा है तो दस या तीस, तो यानी कि आपका जो भी CA intermediate का अटेम्प्ट है वो अटेम्प्ट पास कर जाते हो अच्छी बात है, एग्जाम नहीं पास कर जाते हो अगला एग्जाम देने के लिए सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा। अब बात कर लेते हैं CA Final वालों का। तो CA Final वालों का कोर्स का वैलिडिटी दस साल होता है, इसके बाद दस साल एक्सपायर हो जाता है, उसके बाद लाइफ टाइम फिर से दस साल एक्सपायर होगा, फिर से रिवैलिडेट कर सकते हो, फिर दस साल एक्सपायर होगा, फिर से रिवैलिडेट कर सकते हो, यानी कि पूरे लाइफ टाइम रिवैलिडेट कर सकते हो CA Final Course को। और जितना बार रिवैलिडेट करोगे तो फी रहेगा, रिवैलिडेट फी फाइव हंड्रेड रुपया। यानी कि आप एक बार CA Final Course में रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, इसके बाद पास कर जाते हैं अच्छी बात है, जो भी आपका अटेम्प्ट आता है, नहीं पास करते हो तो कोई बात नहीं, अगला अटेम्प्ट देने के लिए आपको कोई रजिस्ट्रेशन करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना है। अभी बात कर लेते हैं मई जून चौबीस में जो फाउंडेशन का एग्जाम दे रहे हैं, एक फरवरी दो हजार चौबीस आखिरी डेट था, तो फाउंडेशन जून चौबीस का एग्जाम पास कर जाएंगे तो अच्छी बात है। अगला एग्जाम कब होगा, सितंबर चौबीस, नहीं पास करेंगे तो सितंबर चौबीस का एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा, रजिस्ट्रेशन नहीं। सितंबर चौबीस भी नहीं पास करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ जन, उसके बाद कब होगा, जनवरी पच्चीस, तो उसका एग्जाम फॉर्म फिल कीजिए, वो भी नहीं पास करेंगे तो अगला एग्जाम कब होगा, जून पच्चीस, तो जून का एग्जाम फॉर्म फिल कीजिए। ये ऐसे चलता रहेगा, कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता है दोबारा से। CA intermediate मई चौबीस का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट एक सितंबर दो हज़ार तेईस था। तो जो बच्चे रजिस्ट्रेशन करके मई चौबीस में दे रहे हैं अच्छी बात है, वो पास नहीं करेंगे तो सितंबर चौबीस में देंगे, सितंबर चौबीस में नहीं पास करेंगे तो जनवरी पच्चीस में देंगे, आगे नहीं पास करेंगे तो आगे चलता रहेगा। लेकिन कोई भी रजिस्ट्रेशन करने का, री रजिस्ट्रेशन करने का जरूरत नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ बच्चों एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है।
रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट इंपॉर्टेंट क्यों होता? क्योंकि आपका जो पहला अटेम्प्ट हो ना, उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है। जब पहला अटेम्प्ट दे लिए, इसके बाद कोई भी इंटरमीडिएट की फाउंडेशन या फाइनल का आता है, वो अटेम्प्ट आप दे सकते हो सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करके। और जो भी सितंबर का हो या जनवरी 25 हो या जून 25 हो, मई जून 25 हो, ये सब अटेम्प्ट, चाहे CA final का नवंबर 24 हो या CA final का मई 25 हो, लगभग दो मंथ पहले, दो तीन मंथ पहले एग्जाम फॉर्म ओपन होता है, सिर्फ और सिर्फ उसी को फिल करना होता है, रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता है दोबारा से। I hope कि वीडियो बहुत हेल्पफुल लगा होगा, आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया, डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिए। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। जैसे ही एग्जाम फॉर्म ओपन होगा, जो भी अटेम्प्ट सबसे पहले वीडियो बना करके अपडेट कर देते हैं। इसके अलावा कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, फाउंडेशन, इंटरमीडिएट, फाइनल, सारा वीडियो इसी चैनल पे आता है। मान लेते हैं कि आप एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद आप वो अटेम्प्ट नहीं देते हो, एग्जाम नहीं देते हो, तो आपका अटेम्प्ट तो काउंट होगा, लेकिन इससे कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं, लेकिन मान लेते हैं कि आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया लेकिन एग्जाम फॉर्म फिल नहीं किए, then वो आपका अटेम्प्ट नहीं माना जाता। बस ये चीज को याद रखना है बच्चों, प्लीज रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के अलावा ये चैनल एग्जाम फॉर्म सब कुछ सबसे पहले अपडेट करता है। तो प्लीज बच्चों, जो भी अभी सितंबर 24 हो या जनवरी 25 हो या जून 20, मई जून 25 हो या नवंबर 24 हो, मई 24 हो, सारे अटेम्प्ट का एग्जाम फॉर्म, रजिस्ट्रेशन सब कुछ यूट्यूब पे Chartered studies सबसे पहले अपडेट करेगा जैसे ही ओपन होगा। तो मान लेते चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, एग्जाम फॉर्म मिस हो जाता है, उसके बाद कोई दूसरा ऑप्शन नहीं रहेगा, आपका छह मंथ एक साल पूरा बर्बाद ही हो जाएगा। तो बेटर है चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। कोई भी डाउट हो, मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप सीधा मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered studies के Instagram पे, और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।